The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the Live Tv. इजराइल से दोस्ती अमेरिका को बहुत भारी पड़ रही है। अब अमेरिका और इजराइल दोनों पर एक साथ कई जगह हमले हो रहे हैं। अरब में अमेरिका के बेस कैंप पर, मिलिट्री बेस कैंप पर हमला हुआ है, उसके कॉन्सुलेट को भी ध्वस्त कर दिया गया है। इसके अलावा इजराइल के खुफिया एजेंसी मोसाद के हेडक्वार्टर को भी ध्वस्त किया गया है। यह सब घटना इराक में और कुर्दिस्तान का जो क्षेत्र है वहां, आईएसआईएस का जो क्षेत्र सीरिया है वहां, हर जगह किसी और ने नहीं, ताकतवर देशों में से एक ईरान ने किया है। और इसके बाद फिर से आशंका बढ़ गई है कि अमेरिका जवाबी हमला करेगा। ईरान और अमेरिका में एक बड़ी जंग देखने को मिल सकती है और इसके लपेटे में पूरे अरब कंट्रीज आएंगे। मिडिल ईस्ट पर इसका दुष्परिणाम भी देखने को मिलेगा। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि हाल ही में यमन जो ईरान समर्थित हुथी हैं, उनके ऊपर अमेरिका ने हमला किया था। उसके बाद ईरान रुका नहीं, ईरान ने कई जगह हमले कर दिए, सीरिया में, पाकिस्तान में, इराक में। और इराक में जो कुर्दिस्तान वाला पूरा क्षेत्र है उधर तो गजब ही हुआ है। कुर्दिस्तान की जो सरकार है उसने इस मामले में कहा है कि यह तो युद्ध जैसे हालात है। ईरान का हमला इतना जबरदस्त है। इस संबंध में हम कई विजुअल्स अभी आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले जरा आप टीवी नाइन पर यह रिपोर्ट देखिए कि इंफॉर्मेशंस क्या दिए जा रहे हैं, कैसे अब युद्ध बहुत बड़े आकार में हो सकता है। देखिए जरा।
ईरान ने सुबह तीन बजे इराक में अमेरिका और इजराइल के सैन्य ठिकानों पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमले किए। हमलों में इरबिल शहर में इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद का मुख्यालय और अमेरिकी काउंसलेट ध्वस्त हो गए। ये नौ ग्यारह के बाद अमेरिका के खिलाफ सबसे बड़ा बारूदी एक्शन है।
तो देख लिया आपने, क्योंकि इस हमले के बाद ना तो अमेरिका चुप बैठेगा ना ही इजराइल, और इजराइल वही करेगा जो अमेरिका चाहता है। ईरान ऑब्जर्वर ने एक वीडियो शेयर किया है, जरा आप अपने स्क्रीन पर इस वीडियो को देखिए। यहां पर क्या स्थिति है, आसमान में आपको ये जो धमाके दिखाई पड़ रहे हैं ये दरअसल बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जो ईरान ने दागे हैं, और यह मिसाइल मोसाद बेस पर गिरा है एरबिल में। एरबिल में जो हेडक्वार्टर है वहां पर ऐसा हमला हुआ है जिसके बारे में इजराइल सोच भी नहीं सकता था। और अच्छे से इजराइल को भी पता है, अमेरिका को भी पता है कि ईरान जब अटैक करता है तो फिर वो हमला जोरदार करता है। और यह हमला क्यों हुआ है, इसके पीछे की वजह सिर्फ यमन के हूती नहीं है। आप ये विजुअल बस देखते रहिए। ये हमले इस कारण से भी हुए हैं कि हाल ही में ईरान के हीरो कहे जाने वाले सुलेमानी साहब के बरसी पर वहां हमला हुआ था, सौ से अधिक लोगों को मार दिया गया, उस हमले में मारे गए। जिसके बाद ईरान ने अपने मस्जिद पर लाल झंडा फहराया था, मतलब बदले का झंडा। और इसमें इस्लामिक स्टेट ने कहा था कि हमारी तरफ से हमला हुआ है, जिम्मेदारी ली थी। लेकिन इसके बावजूद ईरान समझ चुका था कि इसमें बिना इजराइल, बिना अमेरिका, बिना पाकिस्तान और सीरिया, इनके बिना यह संभव है नहीं। इन तमाम देशों पर एक साथ ताबड़तोड़ मिसाइल रॉकेट दागे गए हैं। इस विजुअल को अगर आपने देखा तो इसके बारे में भी जरा देखिए। ईरान ऑब्जर्वर ने लिखा है, at least six IRGC Fateh 110 missiles hit the Mossad base in Erbil, Iraq. The United States funds Kurdish separatist groups in this region, which engage in sabotage, terrorism and espionage against Iran. यहां पर अमेरिका साफ तौर पर कुर्दिश के जो अलगाववादी हैं उन्हें सपोर्ट करता है इस क्षेत्र में और उन्हें इस तरीके के काम में, गतिविधि में लगाए रखता है। तो इससे अमेरिका को बहुत दिक्कत हो गई है। अब अमेरिका ऐसे मामले में अटैक प्लान करेगा। क्या यह एटमी सूत्रपात की जो बात टीवी नाइन पर कही जा रही है, क्या ऐसा ही होने वाला है? दुनिया में एक बड़े जंग की ओर फिर से ऐसे माहौल बनते दिखाई पड़ रहे हैं। एक और जहां गजा, यमन, हिजबुल्लाह ये सब इजराइल से भिड़े पड़े हैं, अमेरिका उनके संरक्षण में खड़ा है, तो दूसरी ओर अब ईरान ने भी मोर्चा संभाला है, क्योंकि ईरान को उकसाया गया। ईरान के ऊपर जिस तरीके से हमले किए, उसके बाद तय माना जा रहा था कि अब ईरान जवाबी कार्रवाई तो निश्चित तौर पर करेगा। एक फुटेज और देखिए, और इसमें वीडियो में जो भी बातें कही जा रही हैं वो भी हम बताएंगे। पहले इस विजुअल को देखिए कि यह बताया जा रहा है कि किस तरीके से डिस्ट्रक्शन हुआ वहां मोसाद इरबिल में, मोसाद के हेडक्वार्टर पे। इस विजुअल में बताया जा रहा है, धमाके उमाके सब दिखाई पड़ रहे हैं। लेकिन इस विजुअल को देखने के बाद जरा समझिए कि ईरान क्या चुप बैठेगा, इंफॉर्मेशन क्या है वो भी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ ईरान ऑब्जर्वर ने ट्वीट में लिखा है, the first image of the destruction of the Mossad base in Erbil have arrived. No American base was hit, but the American consulate in Erbil was badly damaged by the shock waves from the missiles. कहा यह जा रहा है कि जो ईरान ने अटैक किया उसमें अमेरिकी कॉन्सुलेट को भी टारगेट किया गया, लेकिन उसे ऐसा नहीं था कि प्लान टारगेट था। दरअसल जो अटैक हुआ है इरबिल में, उस धमाके से, उस गूंज से वो ध्वस्त हो गया अमेरिकी कॉन्सुलेट। इस वजह से वहां पर बवाल मचा हुआ है कि यह अमेरिका पर भी हमला जैसा है और अमेरिका इस छटपटाहट में अटैक प्लान करना चाहता है।
तो कुल मिलाकर यह रिपोर्ट स्पष्ट हो जाती है कि अभी जंग बहुत बाकी है। यह आग न जाने कितनों को अपने लपेट में लेने वाली है। एक फुटेज और देखिए, इस फुटेज में यही आईआरजीसी ने जो अटैक किया है उसके विजुअल्स बताए जा रहे हैं। इस छह सेकंड के विजुअल में धमाके और धुएं के गुबार साफ महसूस किए जा सकते हैं। और यहां लिखा हुआ भी है, the Islamic Revolutionary Guard Corps pounded the Mossad headquarters in Erbil, Iraq. Dozens of ballistic missiles are launched and drone strikes are reported and news has been confirmed by the IRGC. IRGC मतलब ईरान के ताकतवर corps, Islamic Revolutionary Guard Corps. और इसने इस तरीके से एरबिल में अटैक किए हैं कि मोसाद का हेडक्वार्टर तो बर्बाद हो ही गया, अमेरिकी कॉन्सुलेट भी ध्वस्त हो गया है, जिसके चलते वहां पर हड़कंप की स्थिति है। और यह माना जा रहा है कि अब अमेरिका और इजराइल चुप नहीं बैठेगा, वो ईरान से जंग लड़ेगा। अरब देश में अमेरिका टारगेट में आ गया क्योंकि अमेरिका खुद इन सब के पीछे जिम्मेदार है। वो दरअसल अगर इजराइल को गजा में ही जंग लड़ने से रोक लिया होता तो दुनिया में इतनी बड़ी तबाही नहीं मच रही होती। और अब वो यमन के हूतियों पर अटैक कर देता है एक छोटे से गुट पर, लेकिन वो गुट भी इतना ताकतवर है कि पूरे कबीला को इकट्ठा कर चुका है, आओ लड़ो हमसे, हम लड़ेंगे। तो माहौल बेहद गंभीर, बेहद भयंकर हुआ जा रहा है। एक फुटेज चलिए और दिखाते हैं आपको, ये ईरान ऑब्जर्वर ने ही शेयर किया है कि आईएसआईएस बेस में कैसे टारगेट किया गया। इस विजुअल को आप देखिए, यहां पर उस फुटेज को शेयर किया गया है, वो जाता हुआ रॉकेट मिसाइल दिखाई पड़ रहा है और वो धीरे से जब पहुंचेगा और बहुत तीव्रता से जब अटैक करेगा तो हालत समझते हैं। वही बात है इस विजुअल में दिखाने की कोशिश की गई है, जा रहा है हमला करने के लिए, लेकिन इसकी तबाही बहुत भयंकर होगी। और इस फुटेज को शेयर करते हुए ईरान ऑब्जर्वर ने लिखा भी है, IRGC now strikes ISIS bases in Syria with precision ballistic missiles, Iraq is filmed missiles on their way to Syria. ये जो सीन था दरअसल जब ये इराक से होकर चीजें गुजर रही थी, वो मिसाइल गुजर रहा था, ये प्रिसीजन मिसाइल है और इसका अटैक बहुत ही बारीकी से होता है और उसे फिल्म किया गया, रिकॉर्ड किया गया। अब आईएसआईएस बेस को इससे उड़ाया गया है। तो कुल मिलाकर इस हमले ने सबके होश उड़ा रखे हैं। बताया जा रहा है कि वो जो अटैक हुआ ईरान के द्वारा इन सब जगहों पर, उसमें कई लोगों की मौत की भी खबर है, चार चार मौत भी हुई है। तो यह सबसे बड़ी खबर है कि अब अमेरिका और पूरे अरब में एक बड़ी जंग देखने को मिल सकती है। ईरान मोर्चा संभाल चुका है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।